हेलो फ्रेंस मैं हूँ चंदन और आज के वीडियो में हम आपको IRCTC का लाइफ रेजिस्टेशन करके बताएंगे तो फिर आप इस वीडियो को लाश्ट कर जरूर देखें दोस्तो परजेंट टाइम में CSE VLE के लिए एक ओफर दिया गया है जो भी CSE VLE है वो आज अपना CSC IRCTC के अंतरगत रेजिस्टेशन कर लें दोस्तो यदि आप रेजिस्टेशन करते हैं तो आपको मात्र 10 रुपया में आपना रेजिस्टेशन कर पाएंगे दोस्तों पहले यह registration fee 2000 रुपया था और बीच में 1000 रुपया लिया जा रहा था registration का और अब मातर 10 रुपया में अपना IRCTC registration कर पाएंगे तो चलिए दोस्तों कैसे आप अपना registration मातर 10 रुपया में कर पाएंगे इसके बारे में जान देते हैं सर्व पर्थाम आप अपना digital सेवा पोटल को लोगिन कर लें लोगिन करने के बाद यहां search बटन पर किलिक करके IRCTC सर्च करें जैसे ही आप सर्च करते हैं आपके सामने यहां दो option आजागा एक IRCTC registration और दुसरा रेलवेट टिकट बुकिंग आपको IRCTC registration वाले बटन पर नीचे किलिक हेर वाले बटन पर किलिक करना है अब आपके सामने यह दूसरा पेज खुल के आ जाएगा और यहां बहुत सरा option मिलेगा आपको सर्पर्थम सबसे नीचे आना है और यहां IRCTC registration वाले टेप पर किलिक कर देना है अब आपका दूसरा पेज खुल के आ जाएगा और यहां आप देख पा रहे होंगे मात्रे 10 रुपया में आप अपना registration कर पाएंगे तो दोस्तो को किलिक कर लेना है तो चलिए हम यहां किलिक कर लेटे हैं जैसे हैं किलिक कर लेते हैं यहां पर आपको बताया जा रहा है पर टीक VALI के लिए यह अनिवारी है अताह आप साओ मात्रे 10 रुपया में अब भी अपना registration कर लेए तो यहां हम process button पर click कर लेंगे अब आपके सामने registration page खुल के आ चुका है सामने तो यहां आप जितनी भी detail है वो यहां पर enter कर दे दोस्तों यहां पर आपका CAC ID पहले से लिखा हुआ नजर आएगा यहां आपको first name enter करना है यहां पर यदि आपका middle name है तो middle name enter करना है और यहां last name enter करना है दोस्तों आप अपने पिता का नाम यहां पर enter कीजिए अपना data worth यहां पर enter कीजिए mail या फिर female यहां से select कर लिजिए अपना pay number यहां पर enter कर देजिए अपना आधार number यहां पर enter कर देजिए आप सरा चीज इंटर करने के बाद आप नीचे इस तो फ्रेंज जैसे ही आप अपना अधार नमबर इंटर कर देंगे दियान रहें आपका मौवायल नमबर वो होना चाहिए जो इससे पहले आपका किसी भी आईजसात किसी रेजिस्टेशन में उपयोग नहीं किया गया हो और आपका दुसरा यदि मौवायल नमबर हो तो यहाँ पर इंटर कर दिजे है तो दिजे नहीं है तो नहीं दिजे अब नीचे आपको email id इंटर करना होगा अब इस खटाल में आप अपना email id इंटर कर देजिए और दूसरा email id है तो आप यहाँ पे इंटर कर सकते हैं अपना state यहाँ से सेलेक्ट कर लिजिए अपना district यहाँ से सेलेक्ट कर लिजिए अपना pin code यहाँ पे इंटर कर देजिए और आपका जो address है वो यहाँ पे इंटर कर देजिए और यदि आपका office address अलग है तो आप यहाँ पे इंटर कर देजिए यदि सेम है तो दुनों जग़ एक ही address आप देपाएंगे और उसके बाद आपको नीचे फिर आना है और आप अपना CSC का लोकेशन यहाँ पे अफ्लूड करना है लोकेशन में आप अपना bank passbook mini statement, voter ID card, निवास परमान पत्र, टेलिफोन बिल, बिजली बिल, रासन काट कुछ भी डिटेल यहाँ पे आप अफ्लूड कर सकते हैं दोस्तो यह सारा documents 100KV से कमका होना चाहिए तभी यहाँ पे अप्लूड होगा और यहाँ I agree बटन पर किलिक करके Pay and submit कर पाएंगे तो friends हम अपना IRCTC registration के लिए सारा डिटेल यहाँ पे बारिकी से फिल कर चुके हैं अपना pen card और passbook यहाँ पे हमने upload कर दिया है 100KV से कम में और यहाँ I agree to terms and condition वाले option पर हमने tick भी लगा दिया है और यहाँ pay and submit पर किलिक करेंगे ताकि 10 रुपिया का charge payment कर अपना registration कम्प्लीट कर पाएं तो चलिए यहाँ पे हम किलिक कर देते हैं तो आप देख पा रहे हैं हमारा ID यहाँ पे है registration नमबर यहाँ पे दिया गया है और हम payment पर किलिक करेंगे हमने payment पर किलिक कर दिया है अब यह redirect होके हमारा digital swap portal wallet के पास ले जाएगा जहाँ पे हम अपना pin इंटर करने के बाद अपना payment कम्प्लीट कर पाएंगे दोस्तों यहाँ से आपका CSC ID का password पूछा जाता है और अपना CSC ID का password यहाँ पे इंटर करने के बाद यहाँ पे अब wallet का password पूछा जाता है तो आप यहाँ पे इंटर कर दिजिए ताकि आपका 10 रिप्या का payment हो पाएंगे और हमारा payment successfully हो चुका है और हमारा receiving की दोस्त आ चुका है तो friends हम यहाँ पे क्लिक करके अपना receiving प्रिंट कर लेते हैं ताकि भविस्य में यह हमें काम आए तो friends यहाँ पे हम तो अब यहाँ पे हम यहाँ पे change save as PDF और क्लिक कर लेते हैं और इसे हम save कर लेते हैं ताकि भविस्य में किसी भी सूचना या जानकारी के लिए यह सुरक्षित रह सके तो friends यह हमरा save हो चुका है और आप चाहें तो इसका एक इसकी इसूट भी ले सकते हैं इसकी इसूट लेने के लिए अब यहाँ पे आप इतना दुरका image cutting कर सकते हैं तो friends आज की वीडियो में इतना ही वीडियो देखने के लिए धन्यवाद friends